हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। हम लोग Bihar S T T computer science का कंप्लीट प्रिपरेशन कर रहे हैं। हम लोग सुबह ग्यारह बजे पढ़ते हैं टेक्निकल पोर्शन, दोपहर के तीन बजे पढ़ते हैं हम लोग General science, और रात के आठ बजे पढ़ते हैं हम लोग Current Affair. अगर आपको मेरे सारे वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो आपको पहले मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना पड़ेगा। मैं वहाँ डेली पीडीएफ डाल लेता हूँ। अभी तक मैंने टेक्निकल क्वेश्चन में बहुत सारा चैप्टर्स को कवर किया है, जो क्वेश्चंस को। आज हम लोग देखने वाले डी बी एम एस का ये पार्ट वन है, तो स्टार्ट करते हैं हम लोग आज। क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट करते हैं हम लोग। Full form of D B M S, पहला क्वेश्चन सबसे basic question, D B M S का फुल फॉर्म क्या होता है? Option number A database manager system, option number B database management system, option number C database month system, option number D database management system. सबसे सिंपल और सबसे इजी क्वेश्चन ये वाला डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, वन का हो जाएगा आपको डी हो जाएगा। अब देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर दो, who take care of database management system. आपको डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम का ध्यान कौन रखता है? Option number A database admission, option number B database administrator, option number C database admirer, option number D database administrative. देखिए आपका जो डेटाबेस होता है ना, उसका पूरा ध्यान रखने का जो होता है उसके ऊपर जिम्मेदारी किसका होता है, वो होता है आपका डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर का। डेटा को किसको शो करना है, किसको शो नहीं करना है, कितना रखना है, कितना दिखाना है, सब काम इसी का होता है। सिक्योरिटी का काम होता है उसका, स्कीम बनाने का काम होता है, सब काम इसी का होता है। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर तीन देखते हैं हम लोग, what is are types of D B S, D B M S. D B M S का टाइप्स क्या क्या होता है? Option number A R D B M S, option number B hierarchical D B M S, option number C network D B M S, option number D object oriented D B M S, या option number D all of the above. देखिए ये जितना दिया हुआ है ना, इस सब का सब डी बी एम एस का एग्जाम्पल है। इसका आपको हो जाएगा option number E all of the above. अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर चार देखते हैं। Another term of row in of row use in D B M S. आपको डी बी एम एस में रो का दूसरा नाम क्या है? देखिए एक रो होता है आपको, इसको हम लोग रो कहते हैं, इसको हम लोग कॉलम कहते हैं, ठीक है। तो आपको जो रो होता है, रो का दूसरा नाम क्या है? Option number A tuple, option number B attribute, option number C schema, option number D instance. आपको जो डी बी एम एस में एक रो का दूसरा नाम क्या है? टपल है। इसे आप क्वेश्चन आपके एग्जाम में फ्रिक्वेंटली पूछता है कि आपका रो का दूसरा नाम क्या है डी बी एम एस में, आपका कॉलम का दूसरा नाम क्या है डी बी एम एस में, ये सब क्वेश्चन फ्रिक्वेंटली पूछता है, पूछता रहता है। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर पाँच, another term use for column in D B M S. D B M S में आपका जो कॉलम होता है उसका दूसरा नाम क्या है? इस तरह आपका रो का दूसरा नाम टपल था, तो कॉलम का दूसरा नाम क्या होगा? Option number A Tuple, option number B attribute, option number C instance, option number D schema. आपका जो कॉलम होता है उसका दूसरा नाम हम लोग कहते हैं एट्रीब्यूट कहते हैं उसको। इसका आपको हो जाएगा फाइव का हो जाएगा बी। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर छः, लॉजिकल स्ट्रक्चर ऑफ DBMS और डिजाइनिंग पार्ट is called. आपका DBMS का जो लॉजिकल पार्ट होता है या फिर उसको हम लोग डिजाइनिंग पार्ट भी कहते हैं, तो उसको हम लोग नाम क्या है उसका? Option number A degree, option number B instance, option number C schema, option number D cardinality. आपका जो स्कीमा होता है ना, जिसपे आपका DBMS पूरा बना रहता है, उसको हम लोग कहते हैं लॉजिकल स्ट्रक्चर कहते हैं उसको, या फिर उसको हम लोग कहते हैं डिजाइनिंग पार्ट कहते हैं, जिसपे पूरा DBMS का बेस होता है। अगर स्कीमा तैयार नहीं होगा तो आपको DBMS का बन नहीं पाएगा। और इसका हो जाएगा क्वेश्चन नंबर छः का सी हो जाएगा। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सात, number of attribute is known in DBMS is known as. आपको जो नंबर ऑफ एट्रीब्यूट क्या होता है DBMS के अंदर? Option number A degree, option number B cardinality, option number C keys, option number D instance. देखिए इसका आपको हो जाएगा ए हो जाएगा डिग्री। आपको जो नंबर ऑफ एट्रीब्यूट होता है ना, उसको हम लोग डिग्री कहते हैं DBMS के अंदर। इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं। Number of tuple is known in DBMS is known as. आपको नंबर ऑफ टपल होता है DBMS के अंदर, उसको हम लोग क्या कहते हैं? Option number A degree, option number B cardinality, option number C keys, option number D instance. देखिए इस तरह हम लोग नंबर ऑफ एट्रीब्यूट को हम लोग नंबर ऑफ एट्रीब्यूट हम लोग डिग्री भी कहते हैं। उसी तरह नंबर ऑफ टपल होता है ना, उस पूरे के पूरे कहते हैं हम लोग, हम लोग कहते हैं कार्डिनलिटी कहते हैं। इसका हो जाएगा आपको एट का हो जाएगा बी हो जाएगा। अब देखते हैं हम लोग आगे बढ़े क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। नाइन क्या कहना है मेरा? सिंगल और group of attribute which uniquely identify each record is called. आपका चाहे अकेला रहे या फिर ग्रुप में रहे, अगर आपको कोई चीज़ आपके एक आपके एट्रीब्यूट को, आपके पूरा एक रो को आपको यूनिकली डिफाइन कर रहा है, तो उसको क्या कहते हैं हम लोग? Option number A redundancy, option number B incons-, inconsistency, option number C keys, option number D atomicity. आपके पूरे एक रो को अगर कोई आपको अकेले डिफाइन कर रहा है उसको हम लोग कहते हैं कीज। इसका आपको हो जाएगा नाइन का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर दस, which one of the following is the procedural language. इन सब में कौन सा लैंग्वेज है जिसको हम लोग प्रोसीड्यूरल लैंग्वेज कहते हैं? Option number A domain relational calculus, option number B tuple, tuple relational calculus, Option number C relational algebra, option number D Q D language. देखिए आपका दस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि जो होता है ना प्रोसीजरल लैंग्वेज उसको हम लोग रिलेशनल अलजेब्रा भी कहते हैं। इसका आपको हो जाएगा दस का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अब कुछ समझते हैं हम लोग कीज़ क्या होता है। देखिए आपके एग्जाम में कीज़ से क्वेश्चन पूछता है और जब मैक्सिमम क्वेश्चन पूछता है ना वो आपसे पूछता है फॉरेन के बारे में पूछता है या फिर आपको पूछता है आपके बारे में सुपर की के बारे में पूछता है। मैक्सिमम इधर बारे में पूछता है एग्जाम में आपको। तो कीज़ क्या होता है? कीज़ एक सेट होता है। क्या एक key is an attribute of और सेट ऑफ एट्रीब्यूट, चाहे वो सिंगल एट्रीब्यूट रहेगा या फिर सेट ऑफ एट्रीब्यूट रहेगा, जो आपको एक रो को, एक टेबल के अंदर रो है उस रो को यूनिकली डिफाइन करने में हेल्प करता है, उसको हम लोग कीज़ कहते हैं। अब देखते हैं हम इसके अब क्या लिखा हुआ है, सुपर की क्या होता है। आपका जो सुपर की होता है ना, जिस तरह आपको जिस तरह पहले था सुपर सेट था ना, उस तरह सुपर की होता है। मतलब सुपर की में क्या होता है, बहुत सारे की होता है, सिंगल की नहीं होता है। सिंगल की हो सकता है, अगर मान लीजिए अगर पाँच है, पाँच में से आपको सिर्फ एक ही की जो आपको डिफाइन कर पा रहा है, तो आपका अकेला की भी सुपर की हो सकता है। इसमें क्या कह रहा है, a super key is a group of single और multiple keys which identify row in a table. A super key key may have the additional attribute that are not needed for unique identification. Super key में क्या होता है, मान लीजिए अगर पाँच की या छः की जो आपको सब मिलके डिफाइन कर सकते हैं तो उसको हम सुपर की भी कहते हैं। अब देखते हैं क्वेश्चन, अब देखते हैं क्या लिखा हुआ है, कैंडिडेट की देखते हैं। कैंडिडेट की क्या होता है आपका, देखिए आपको याद रखना है minimal number of super key, मतलब कम से कम आपको सुपर की में वो नंबर जो आप सुपर की में बहुत सारे की हो गए जो आपको यूनिकली डिफाइन कर सकते हैं, उसमें जो कुछ की जो आपको अकेले काफ़ी डिफाइन करने के लिए उसको हम कहते हैं कैंडिडेट की कहते हैं। देखिए आप याद रखना minimal number of super key आपको इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ लिखा हुआ है प्राइमरी की लिखा हुआ है। प्राइमरी की क्या होता है, प्राइमरी की वो होता है जो आपको अकेले डिफाइन कर सकते हैं। Primary key is selected from one of the candidate key. Candidate key ज़्यादा हम लोग कैंडिडेट की जो रहता है उसमें से हम प्राइमरी की निकालते हैं ताकि वो अकेले आपको डिफाइन कर सके सिंगल किसी भी रो को, ये आपको होता है। तो आगे वो देखते हैं, क्वेश्चन देखते हैं। A relational database consist of a collection of, आपका जो रिलेशनल डेटाबेस होता है वो किस चीज़ का कलेक्शन होता है। ऑप्शन नंबर ए टेबल का, ऑप्शन नंबर बी फील्ड का, ऑप्शन नंबर सी रिकॉर्ड का, ऑप्शन नंबर डी कीज का। देखिए आपका डेटाबेस बनता है ना वो किससे बनता है, वो सिर्फ और सिर्फ टेबल से मिला के बनता है। आपका ग्यारह हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए टेबल्स हो जाएगा। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर बारह देखते हैं। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर बारह। For each attribute of relation there is a set of permitted value called dash of the attribute. देखिए इसमें क्या कह रहा है, for each attribute of relation, relationship, relation में क्या होता है ना, रिलेशनशिप के हर एक एट्रीब्यूट के लिए आपको एक वैल्यू फिक्स किया जाता है, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, option number A domain, option number B relation, option number C set, option number D schema. Her attribute के लिए एक अलग वैल्यू हम लोग फिक्स करते हैं, उसको हम कहते हैं डोमेन कहते हैं, डोमेन ऑफ वैल्यू कहते हैं हम लोग उसको। बारह हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर तेरह देखते हैं। Database dash which is logical design of database and database dash which is a snapshot of data in the database. देखिए आपको कह रहा है डेटाबेस जो आपको लॉजिकल डिजाइन होता है वो क्या होता है, वो आपको स्कीमा होता है, ठीक है। तो देखना पहले में स्कीमा कहाँ है, तो इसमें इंस्टेंट स्कीमा है, फिर इसमें रिलेशनल फिर स्कीमा है, फिर आपको इसमें भी देखें तो रिलेशन इसकी डोमेन है, तो आपको स्कीमा इसी में आता है। मतलब क्या है, और आपको आपको पता नहीं, आपको, आपको, आपको इसका पता नहीं इसका क्या होगा, लेकिन इसका पता इसका क्या होगा तो आप दोनों निकाल सकते हैं। आपका लॉजिकल डिजाइन क्या है वो स्कीमा होता है, और आपका जो होता है स्नैपशॉट उसको हम लोग इंस्टेंस कहते हैं। इसका आपको हो जाएगा तेरह का डी हो जाएगा, ठीक है। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर चौदह, which one of the following is a set of one or more attribute taken collectively to uniquely identify a record. इसमें क्या होता है, देखिए ये अच्छा क्वेश्चन आपको, अब की पढ़े आपकी बताइए क्वेश्चन बताइए आपके क्या होता है। कह रहा है आपका which one of the following, इसमें से कौन सा है जो आपके सेट ऑफ वन, मतलब उसमें आपको एक भी रह सकते हैं और एक से ज़्यादा एट्रीब्यूट रह सकते हैं जो आपको यूनिकली डिफाइन करता है रिकॉर्ड को। Option number A candidate key, option number B sub key, option number B super key, option number D foreign key. इसका आपको हो जाएगा सुपर की, क्योंकि सुपर की क्या होता है आपको अकेले डिफाइन कर सकते हैं सुपर की, और अकेले के अलावा वो जो पूरा सेट रहेगा ना तो सेट मिला के भी डिफाइन कर सकते हैं। चौदह हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर सी। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखते हैं हम लोग। Consider attribute ID, city and name, which one of the which one of these can be considered as a super key. आपके पास तीन एट्रीब्यूट हैं, एक का नाम आईडी, एक का नाम है सिटी और एक का नाम है नेम। तो इन सब में से किसको हम लोग कह सकते हैं हाँ ये सुपर की है मेरा। ऑप्शन नंबर ए नेम को, ऑप्शन नंबर बी आईडी को, ऑप्शन नंबर सी सिटी को, option number D city and ID को। देखिए इसका डी, इसका डी इसलिए नहीं होगा ना क्योंकि इसमें तो सिटी भी है और आईडी भी है। आपका जो नेम है ना, मान लीजिए आपको चार पाँच लोग लोग का नाम आपको एक हो सकता है, और बहुत सारे लोग आपको एक ही सिटी में रह सकते हैं, लेकिन हर इंसान का एक आईडी होता है। जिस तरह हम लोग होते हैं ना आधार कार्ड, तो आपको मान लीजिए आईडी अलग अलग सबका होता है, तो आईडी आपको अकेले काफ़ी है इसको डिफाइन करने के लिए एक रो को, लेकिन आप वो सिटी मिक्स कर देंगे ना तो ये नहीं होगा क्योंकि ये आपका सुपर की नहीं है। सुपर की का बहुत सारा कलेक्शन को सुपर की कह सकते हैं हम लोग। इसका वो सिंपल एक आईडी हो सकता है। मान लीजिए कि आप बीच में जो किया गया वो सुपर की नहीं है, तो इन दोनों को कॉम्बिनेशन को सुपर की नहीं कहेंगे हम लोग। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह, An attribute in a relation is a foreign key if dash key from one relation is used to be used use as an attribute in, in that relation. देखिए लगता है मैंने आपको फॉरेन की नहीं बताया फॉरेन की क्या होता है। फॉरेन की क्या होता है ना, फॉरेन की मान लीजिए आपको एक टेबल बना हुआ है, टेबल में आपको देखिए ये आपको टेबल बना हुआ है, उस टेबल में आपको बहुत सारा अलग अलग एट्रीब्यूट है। मान लीजिए ये एट्रीब्यूट है, ठीक है, इसके अंदर आपके अंदर देखिए एक होता है प्राइमरी की होता है, एक सुपर की होता है। सिंपल समझिए, अगर आपको पास एक प्राइमरी की, मान लीजिए प्राइमरी की क्या होता है, हमें लिखा रहेगा एक दो तीन चार पाँच लिखा रहेगा, ठीक है, प्राइमरी की हो गया। लेकिन ये सेम प्राइमरी की एक दूसरे टेबल के अंदर में यहाँ पर नहीं रहेगा, वो आपके यहाँ पर रहेगा, समझ रहा है ना। वो आपको प्राइमरी के पहले यहाँ पर रहता है, लेकिन आपको प्राइमरी के दूसरे टेबल में यहाँ पर नहीं रहेगा, वो आपको यहाँ पर रहेगा। तो हम लोग उसको कहते हैं फॉरेन की, मतलब कि ऐसा प्राइमरी की जो दूसरे टेबल के अंदर आपको अलग काम करता है, उसको हम लोग कहते हैं फॉरेन, उसको फॉरेन कहते हैं, ठीक है। अब याद रहेगा।
अब क्वेश्चन कहाँ था मेरा? क्वेश्चन तो ये बोला, क्वेश्चन क्या है मेरा? An attribute in relation is a foreign key if dash key from one relation is used an attribute relation. देखिए ऑप्शन नंबर है candidate key, option number B primary key, option number C super key, option number D सब। अगर आपका एक की आपका फॉरेन की होता है तो मतलब क्या है, वो आपको कहीं ना कहीं प्राइमरी की होगा, मतलब कि जो की है उसको फॉरेन कह रहे हैं, मतलब किसी और टेबल में वो प्राइमरी की होगा, अब इस टेबल में वो आपको फॉरेन की है। सोलह हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चाहे क्वेश्चन में आपको ये पूछे, पूछ दे डिफरेंशियल की पूछ दे, आपको उसका फॉरेन की आंसर होता है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह देखते हैं हम लोग। Using which language can a user request information from database. हम लोग कौन से लैंग्वेज से यूजर, यूजर, यूजर मतलब यूज़ करके आप डेटाबेस के अंदर इंफॉर्मेशन भेज सकते हैं। Option number A query language, option number B relational language, option number C structure language, option number D compiler. देखिए आपका जो होता है ना क्यूरी लैंग्वेज, क्यूरी लैंग्वेज की हेल्प से हम लोग कोई भी डेटाबेस के अंदर डेटा भेज सकते हैं, उसको रिट्रीव कर सकते हैं, उसको मॉडिफाई कर सकते हैं। तो पूरा काम किससे करते हैं हम लोग? क्यूरी लैंग्वेज की हेल्प से ही करते हैं। इसका आपको सोलह का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ए में टिक मार देता हूँ। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, which one is full form S Q L. आपका जो एस क्यू एल है उसका फुल फॉर्म क्या होता है? Option number A storage query language, option number B structure query language, option number C storage question language, या ऑप्शन नंबर डी आपका स्टडी क्यूरी लैंग्वेज। देखिए इसका आपको जो option number B structure query language हम लोग इसको कहते हैं, इसका वो याद रख लीजिएगा नाम, नाम पूछ सकते हैं एग्जाम में आपके। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखते हैं। Minimal number of super key which uniquely define a row is known as. मतलब क्या है, आप कम से कम सुपर की का वो कम से कम ग्रुप जो आपको एक रो को अकेले अकेले डिफाइन कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर है candidate key, option number B primary key, option number C super key, जो option number D none of these. देखिए आपका बहुत सारा सुपर की है, उसमें से कुछ की निकाल लिया जो आपको, आपको काफ़ी है डिफाइन करने के लिए, तो उसको हम लोग कहते हैं कैंडिडेट की। इसका आपको हो जाएगा उन्नीस का ऑप्शन नंबर है। कहीं भी लिखा रहेगा मिनिमल तो आप समझ जाइएगा बात हो रहा है कैंडिडेट की बात हो रहा है। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर बीस, which one of the which which of the following is not an advantage of database approach. इन सब में से कौन आपका एडवांटेज नहीं डेटाबेस अप्रोच का? Option number A increase security, option number B elimination data redundancy, option number C ability to associate with related data, option number D none of this. देखिए ये तीनों का तीनों आपका एग्जाम्पल आपका मतलब प्रॉपर्टीज है, आपका खूबी है, आपका एडवांटेज है डेटाबेस का, तो इसका हो जाएगा none of the above. Database के इसके अलावा बहुत सारा एडवांटेज होता है, लेकिन आपको इतना पढ़ना नहीं है तो आप चाप मत लीजिए। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखते हैं हम लोग। In the relational database this is the data structure that organize the information about a single rows and column. ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, पूछ रहा है इन सब में से कौन सा आपका क्या है, in the relational base D data structure, ये क्या आपका, ये आपका डेटा स्ट्रक्चर है जिसके अंदर क्या रहता है, रोज रहता है और आपका कॉलम रहता है। Option number A block, option number B record, option number C tuple, option number D table. इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। टेबल क्यों होगा, क्योंकि आपका टेबल क्या है, टेबल तरह का आपको डेटा स्ट्रक्चर ही है जिसके अंदर क्या होता है, आपको रोज होते हैं और कॉलम्स होते हैं जिसके अंदर इंफॉर्मेशन आपको बांट दिया जाता है उसके अंदर से। एक इसको हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर डी। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस, a dash in the table represent a relationship among the set of values. इन सब में से कौन सा आपको क्या है, आपको रिलेशनशिप है जो आपको सेट ऑफ वैल्यूज बताता है। Option number A rows, option number B column, option number C keys, option number D table. देखिए बाईस का आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी आपको कीज। की क्या है, आपको दो अलग अलग वैल्यूज़ है उनके बीच में रिलेशन बनाने का काम किसका है, किसके ही तो है, कैंडिडेट की रहे, प्राइमरी की रहे, उसका काम यही तो है रिलेशनशिप बनाना, ठीक है। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर देखते हैं पच्चीस देखते हैं, तेईस देखते हैं हम। तेईस क्या कह रहे हैं, the dash operation allow the combining of two relations by merging pair of tuples one from each relation into a single tuple. देखिए आपको पता है बहुत सारा ऑपरेशन होता है आपको, तो क्या है कौन सा ऑपरेशन है जो आपको दो अलग अलग रिलेशंस को एक मर्ज करके एक बनाता है, या फिर आपको दो अलग करके आपको एक बनाता है, या फिर इसी तरह काम करता है। Option number A select, option number B join, option number C union, option number D intersection. देखिए आपका तेज हो जाएगा ज्वाइन। ज्वाइन क्या करता है, आपको दो अलग अलग आपको जो आपको क्या कह सकते हैं, दो आपको अलग अलग रिलेशन है, ठीक है, उस रिलेशन को आपको ऐड करने का काम किया है। दो अलग रिलेशन रहेगा, ठीक है, दो अलग टेबल रहेगा, उस टेबल में से आपको नया बनाना, कुछ मर्ज करके या कुछ आपको शॉर्ट करना, कुछ निकालना, दोनों कुछ कॉमन निकालना, तो हम पूरा काम इसका ज्वाइन का है। आपको लेफ्ट में से निकालना, आपको राइट में से निकालना, ठीक है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस, the dash operation perform a set of union of two similar structure tables. देखिए क्या कह रहा है, ऑप्शन नंबर ए क्या है इसका यूनियन, ऑप्शन नंबर बी क्या है ज्वाइन, ऑप्शन नंबर सी क्या है आपका प्रोडक्ट, ऑप्शन नंबर डी क्या है आपका इंटरसेक्ट। देखिए क्या कह रहा है, ऐसा कौन सा ऑपरेशन है आपको किसका सेट यूनियन का जो आपको दो अलग अलग स्ट्रक्चर में से आपको सिमिलर चीज़ निकाल के देता है। दो अलग अलग स्ट्रक्चर उसमें सिमिलर दोनों में जो कॉमन रहेगा वो निकाल देगा। जो आपका है ना यूनियन, इसका काम ही ये है कि दो, दोनों में जो कॉमन रहेगा ना उसको निकालना। इसका आपको हो जाएगा चौबीस का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस देखते हैं, which one of the command is use to delete whole table with schema. इन सब में से कौन सा कमांड है जो आपको टेबल को डिलीट कर देगा, साथ साथ आपका स्कीमा जो है, आपका जो पीछे लॉजिक बना हुआ है उसका टेबल के पीछे, उसको भी डिलीट कर देगा। Option number A delete, option number B drop, option number C truncate, option number D insert. देखिए डिलीट का काम भी डिलीट करना है, ड्रॉप का काम भी डिलीट करना है, ट्रंकेट का काम भी डिलीट करना है, तीनों का काम डिलीट करना है, लेकिन तीनों का पावर अलग अलग है। आपको जो डिलीट है ना, ये एक बार में आपको एक रो डिलीट करता है। अब ट्रंकेट है ना, एक बार में सारा रो डिलीट करता है। अब ड्रॉप है ना, आपका रो डिलीट कर देता है, रो के साथ साथ आपका स्कीमा डिलीट कर देता है। तो इसका आपको हो जाएगा छब्बीस का, पच्चीस का आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर छब्बीस, which of the which of the command is use in data manipulation language. आपको डीएमएल के अंदर कौन सा आपको सब में से कमांड है? Option number A insert, option number B delete, option number C select, option number D all of these. आपको डिलीट है ना, डिलीट कमांड, ये आपका डीएमएल के अंदर में आता है, ठीक है। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सत्ताईस देखते हैं। Which of the following is is from data control language. आपको डीसीएल आता है, आपको डीएमएल होता है, डीडीएल होता है, डीसीएल होता है, टीसीएल होता है, इस सब आपको पढ़ना पड़ेगा, फुल फॉर्म याद रखना पड़ेगा। और डीसीएल होता है डेटा कंट्रोल लैंग्वेज, क्या है इसमें से कौन सा कमांड आपको डीसीएल का है? Option number A grant and revoke, option number B update and move, option number C comment and rename, option number D आपका कमिट एंड रोल बैक। आपका इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर है ग्रांट एंड रिवोक, आपको अलाउ करना और आपको रोकना, ये काम डीसीएल का है। बस कंट्रोल करने का काम क्या है, आपको अलाउ कर देना ग्रांट से, और रिवोक मतलब आपको बंद कर देना। टीसीएल देखते हैं, टीसीएल का फुल फॉर्म क्या होता है? Option number A transfer control language, option number B transmission control language, option number C transaction control language, या option number D none of the above. देखिए टीसीएल आपका नेटवर्किंग नहीं पढ़, अगर पढ़ते रहेंगे तो अगर पढ़ते हैं नेटवर्किंग तो आपको होता है ट्रांसमिशन होता है, लेकिन आपको यहाँ पे क्या है, यहाँ बात हो रहा है ट्रांजैक्शन की बात हो रहा है, इसका आपको ट्रांजैक्शन कंट्रोल लैंग्वेज अट्ठाईस का सी हो जाएगा। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर उनतीस देखते हैं। To discard all pending data changes which command is use. अगर चाहते हैं जितना आपको डेटा है जो काम कर रहा है उस सबको ख़त्म कर देना, सब पेंडिंग में सबको ख़त्म कर देना, तो हम लोग क्या यूज़ करते हैं command? Option number A commit, option number B roll back, option number C save point, option number D revoke. देखिए इसका आपको हो जाएगा रोल बैक, उनतीस को हो जाएगा रोल बैक, सब सब खत्म करते हैं। अब कमिट क्या है ना, कमिट से सब सेव करते हैं हम लोग, इसको सबको सेव कर देते हैं, रोल बैक को सबको एंड कर देते हैं। अब देखते हैं हम आज का लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीस, which command is use to delete rows from table. इन सब में से टेबल में से आपको रो डिलीट करने का काम किसका है? Option number A delete, B drop, आपका सी ट्रंकेट और D both A and C. देखिए आपका ड्रॉप का भी हेल्प से डिलीट करते हैं, लेकिन आप पूरा सिर्फ आपको डिलीट करना है रोज को, यहाँ बात नहीं कर रहे स्कीमा का, तो डिलीट और ट्रंकेट दोनों दोनों आपको सफिशिएंट रहेगा, आपको टेबल में से डिलीट करने का रो। तो आज का मेरा वीडियो खत्म होता है, और आपको जो पीडीएफ चाहिए तो आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना पड़ेगा। आप पहले एक काम करें, मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल सब्सक्राइब करें ताकि आपको वीडियो मिलता रहे, और आप उसको टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लें। Thank you very much.